आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे इग्नू की पांच बड़ी अपडेट के बारे में, जिसमें आपका ग्रेड कार्ड भी आज अपडेट किया गया है और जून 2022 के रिजल्ट को भी अपडेट किया गया है। तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। आपके लिए आज ग्रेड कार्ड अपडेट किया गया है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि grade card status as on thirteen December 2022 यानी कि 13 December 2022 को आपके लिए ग्रेड कार्ड अपडेट कर दिया गया है। इससे पहले जो ग्रेड कार्ड की आखिरी अपडेट आई थी वो 8 December को आई थी, यानी कि पाँच दिनों बाद आपको ग्रेड कार्ड की एक नई अपडेट देखने को मिल रही है। तो इसके बीच में जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका असाइनमेंट का रिजल्ट आया था या फिर उनका जून 2022 का थ्योरी एग्जाम रिजल्ट आया था, रीएवोल्यूशन का रिजल्ट आया था या फिर December 2021 का एग्जाम रिजल्ट आया था, वो एक बार फिर से अपना ग्रेड कार्ड जरूर चेक करें और देखें कि उनका ग्रेड कार्ड अपडेट किया गया है या फिर नहीं। ग्रेड कार्ड का लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा और साथ ही साथ इग्नू की वेबसाइट के रिजल्ट सेक्शन पर जब आप जाते हैं तो वहाँ पर भी आपको ग्रेड कार्ड का लिंक मिल जाएगा। आपने जून 2022 का एग्ज़ाम दिया था तो उसके रिजल्ट की भी आज आपको एक और नई अपडेट देखने को मिल रही है। इससे पहले जो पिछली अपडेट आई थी वो 12 December 2022 को आई थी, यानी कि कल आपको एक और अपडेट देखने को मिली थी और 24 घंटे में आपको एक और नई अपडेट देखने को मिल रही है। अगर आपका पिछली अपडेट में रिजल्ट अपडेट नहीं किया गया था तो इस अपडेट को भी आप ज़रूर देखें, इसमें आपका रिजल्ट अपडेट कर दिया गया होगा। आप जून 2022 का रिजल्ट को चेक कर सकते हैं, थ्योरी रिजल्ट है ये, इसको चेक कर सकते हैं, इसमें आपको रिजल्ट की नई अपडेट आज देखने को मिली। आपके लिए आज जून 2022 के थ्योरी एग्जाम के रिजल्ट के साथ साथ आपके लिए रीएवोल्यूशन का रिजल्ट भी अपडेट कर दिया गया है। तो ऐसे जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने जून 2022 के लिए रीएवोल्यूशन का फॉर्म भरा था, वो एक बार फिर से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं कि उनके आज रिजल्ट में कोई नया अपडेट हुआ या फिर नहीं। रीएवोल्यूशन के रिजल्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा और साथ ही साथ इग्नू की वेबसाइट के रिजल्ट सेक्शन में आपको रीएवोल्यूशन का लिंक मिलेगा, वहां पर से आप अपना इनरोलमेंट नंबर डालकर इसको चेक कर सकते हैं कि आपका रीएवोल्यूशन का रिजल्ट आया या फिर नहीं। आज आपके लिए रीएवोल्यूशन के रिजल्ट की भी नई अपडेट जारी की गई, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि December 2021 के लिए अगर आपने रीएवोल्यूशन का फॉर्म भरा था तो आपके लिए 13 December 2022 एक और नई अपडेट जारी कर दी गई है। इसको आप चेक कर सकते हैं कि इसमें आपका रीएवोल्यूशन का रिजल्ट आया या फिर नहीं। आपके लिए December 2021 का थ्योरी एग्जाम रिजल्ट भी अपडेट किया गया। अगर ऐसा कोई स्टूडेंट है जिसका अभी तक December 2021 का थ्योरी एग्जाम रिजल्ट अपडेट नहीं हुआ है तो आज एक नई अपडेट फिर से आई है, आप वो अपना रिजल्ट जरूर चेक कर सकता है। अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं।
आज इग्नू की तरफ से December 2022 के एग्जाम के लिए एक नया नोटिस भी जारी किया गया, जिसमें उनकी तरफ से बताया गया कि B P C C one one zero एक सोशियोलॉजी बेस्ड एग्जाम है, सोशियोलॉजी के सब्जेक्ट का एग्जाम है, जो 12 December को होने वाला था, उसको अब डेट उसकी चेंज कर दी गई है और अब ये होगा आपका 6 जनवरी 2023 को। तो 6 जनवरी 2023 को मॉर्निंग सेशन में अब आपका B P C C one one zero exam होने वाला है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका ये एग्जाम था वो ध्यान में रखें कि अब B P C C one one zero छः जनवरी 2023 को मॉर्निंग सेशन में होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।